आउ सुनिये करतार सिंग दुगल दी कहाणी करामात चाड़ियां सुक्के होई द्राखत दूर दूर तक कोई बंदा बण आधम नजर नहीं सियोंदा ते फेर अम्मी मैं हुंगारा परिया बाबा नानक अपने त्यान वेच मगन तुर्दे जा रहे सन कि मर्दाने नूप्यास लगी पर उथे पाणी कि थे बाबे ने क्या मर्दाने आ सबर कर लै अगले पिंड जाके तु जितना तेरा जी करे पाणी पी लवी पर मर्दाने नू ते डाड़ी प्यास लगी होई सी बाबा नानक ए सुन के फिकर मंध हुए इस जंगल विच पाणी तां दूर दूर तक नहीं सी ते जदो मर्दानना अड़ी कर बैठदा तां सब लई बड़ी मुश्कल कर देंदा सी बाबे फेर समझाया मर्दानने आ इथे पाणी किते वी नहीं तू सबर कार लै राबदा पाणा मन पर मर्दानना तां ओथे दा ओथे यी बैठ गया एक कदम हो रोस्तों अगे नहीं सी तुरिया जानता बाबा डड़ा जिच पया गुरु नानक मर्दानने दी जिदनु वेख मुश्कुरांदे हैरान पए हुन्दे आखर जदों बाबे ने मर्दानने नू किसे कॉली ते ओंदे ना वेख्या तां ओ अंतर ते आन हो गए जदों गुरु नानक दी आख खुली मर्दानना मच्छी वांग तड़फ रहा सी सत गुरु उसनु वेख के मुश्कुराए ते कैन लगे पाई मर्दान्या एस पहाड़ी उत्ते इक कुटिया है जिस विच वली कंदारी नादा दर्वेश रेंदा है जे तु ओदे कोल जा जान के विच बस ओद अखु पाणी नाल पर या होया है होर के दी वी पाणी नहीं ते फे रम्मी मैं भी चैन हो रहा सां ए जानन ले के मार्दाने नु पाणी मिलदा है कि नहीं मार्दाने नु प्यास डढ़ी लगी होई सी सुन दे आंसार पहाड़ी वाल दौड पया कड दिक दीद पैर, उद्रों प्यास, उद्रों पहाड़ी दा सफर, साहो साही, पसीनों पसीनी होया मर्दाना, बड़ी मुश्कल नाल पहाड़ी उत्य पुझ्जा, वलीकंदारी नू सलाम कर, उसने पाणी ले बेंती किती, वलीकंदारी ने खूवल इशारा कीता, जदो मर्दाना खूवल जान लगा, ता वलीकंदारी दे मन विच कुझ आया, ते उसने मर्दान ने तू पुझ्छया, पले लोक, तू कितों आयाए, मर्दान ने निक्या, मैं नानक पीर दा साथी आ, असी तुर्दे तुर्दे इद दरा निकलेया, मैंनू प्यास डाडी लगी है, ते हेठा के ते पानी नहीं, बाबे नानक दा ना सुनके, वलीकंदारी नू डाटा क्रोध आगया, ते उस मर्दाने नू अपनी कुटिया विच्छों उंज दा उंज बार कट दिता, थक्या हार्या मर्दान ना, हेठ बाब नानक ने ओस्तों सारी विथया सुनी, ते मुस्कुर हापे, मर्दाने आ, तू एक वार फेड जा, बाबे नानक ने मर्दाने नू सला दिती, इस वार तू निमरता नाल, चिक्का दिल लेके जा, कहीं मैं नानक दर्वेश्ता साथीया, मर्दाने नू प्यास डाडी लगी स पाणी होर किते है नहीं सी, खपदा, क्रिजदा, शिकायत करदा, फेर उत्ते तूर पया, पर पाणी वलीकंदारी ने फेर ना दिता, मैं एक काफर दे साथी नू पाणी दी चुल्ली वी नहीं देांगा, वलीकंदारी ने मर्दाने नू फेर उंजदा उंज मोड दिता, जदो मर्दाना इस वर हेठा आया, तो ओसता बुरा हाल सी, उसते होठां उत्ते पेपडी जम्मी होई सी, मू उत्ते त्रेलिया चुटियां हो यां सान, इंज जापता सी मर्दाना बस कड़ी है कि पल, बाबे नानक ने सारी गाल सुनी, ते मर्दाने नू तान निरंकार कह के इक वर फेर वली को जान लई क्या, हुकम दा बद्धा मर्दाना तुर्पया, पर उसनू पता सी के उसती जान रस्ते विची किते निकल जावेगी, मर्दाना ती जीवार पहाडी दी चोटी उत्ते वली कंदारी दे चर्ना विच जाडिका, क्रोध विच बल रहे फकीर उसती बेंती नू एस वार वी ठुकरा दित्ता, नानक अपने आपनू पी रखवांदा है, ता अपने मुरीद नू पाणी दा कोट नहीं पिला सकदा, वली कंदारी ने लख लख सुनावता सुटिया, मर्दाना इस वार जदों हेठा पुझा, प्यास विच बेबल, बाब नानक दे चरना विच उब्यो शो गया, गुरु नानक ने मर्दान्य दी कंड दूते हाथ फेरया, ओसनू हौसला दित्ता, ती जदों मर्दान्यने अख खोली, बाबे ने ओसनू सामने पत्थर पुटन ली कया, मर्दान्यने पत्थर पुट्या, ते हेठों पाणी दा चर ना फुट निकलेया, जिवे नैर पाणी दी वगण लगपई, ते वेखदेयां वेखदेयां चौं पास से पाणी ही पाणी हो गया, इन्ने विच वलीकंदारीनू पाणी दी लोडपई, खुवेच वेखे ता पाणी इक सिपवी नई सी, वलीकंदारी डाड़ा अस्चर्ज होया, ते हेठ पहाडी दे कदमा विच कठे वागरे सान, चश्मे फुटे होय सान, दूर पहुत दूर किकरहेठ वलीकंदारीने वेखेया, बाबा नानक ते ओस्दा साथी बैठे सान, गुस्य विच आके वलीने चटान दे एक टुकडे नू अपने पूरे जोर नाल उत्त इंज पहाडी दी पहाडी नू आपने वाल रिट दी ओंदी वेख मर्दाना चचला उठेया, बाबे नानक ने थरमे नाल मर्दाने नू तान निरंकार कैन लेक्या, ते जदो पहाडी दा टुकडा बाबे दे सिर्को लाया, गुरु नानक ने ओस नू हाथ देके अपने प दाल विच जिस्ता नाहुन पंजा साब है, अजे तीक पहाडी दे टुकडे उत्ते बाबे नानक दा पंजा लग्या होया है। ते पहाडी विच अजे तीक बाबे नानक दा पंजा लग्या होया है। मैनू जरा नाहित बार होंदा। बाद विच किसे ने खुण दित्ता हो नाई। मैं अपनी मा नाल किन नाचिर बैस करदा रेया। मैं एते मन सकदा साँ के पत्थर हेठों पाणी फोटावे। रोक लेना मैं ए नहीं मन सकदा सा। मैं नहीं मन दा सा ते मेरी मा मेरे मूँवल वेख के चुप कर गई। कोई रिडी आ रही पहाडी नू किवे रोक सकदा है। मैंनू जदोवी एस साखी दा खेयाल ओंदा मैं फिक्की हासी हस देन्दा। कई वारी गुर्दवारे विच ए साखी सुनाई गई। पर पहाडी नू पंजे नाल रोकन वाली गल उत्ते मैं हमेशा सिर मार देन्दा। ए गल मैं थो नहीं मननी जा सकदी सी। एक वार ए साखी सानू स्कूल विच सुनाई गई। पहाडी नू पंजे नाल रोकन वाले हिस्से उत्ते मैं अपने उस्ताद नाल बैसन लग बया। करनी वाले लोका लई कोई गल मुश्कल नहीं उत्ती। साड़े उस्ताद ने मैंनू के हाथ ते फेर मैंनू चुप करवा दिता। मैं चुप हो गया पर मैंनू इतबार नहीं सी ओन्दा। आगर पहाडी नू किवे कोई रोक सकदा है। मेरा जी चौन्दा मैं जोर जोर के चीख के कवां। बहुत दिन नहीं सन गुजरे के असी सुनेया पंजे साहिब साका हो गया है। उना दिना विच साके बड़े हुन्दे सन। जदों वी कोई साका हुन्दा मैं समझ लेंदा आज साड़े कार रोटी नहीं पके गी ते रात नू पुझे सोना पवेगा। पर ए साका हुन्दा की ये। ए मैंनू नहीं सी पता। साड़ा पिंड पंजा साब तों कोई ज्यादा दूर नहीं सी। जदों एस साके दी खबर आई। मेरे मा जी पंजा साब लें तुर पए। नाल मैं सां मैं थू निक्की पैन सी। पंजा साहिब दा सारा रस्ता मेरी मां अख नहीं सुकी। असी हैरान सा ए साका हुन्दा की ये। वे जदों पंजा साब पुझे असी एक अजीब कहाणी सुनी। दूर किते एक शैर विच फरंगी ने ने हत्थे हिंदोस्तानिया उत्ते गोली चला के कई लोका नू मार सुट्टे आ सी। मरनवालिया विच नौ पुखे सन, प्यासे सन। ते हुकम एसी के गड़ी नू रस्ते विच किते वी ना ठहराया जावे। जो तो पंजा साब एक खबर पुझे जिस किसे ने सुनेया लोका नू चारे कपडे अग लग गई। पंजा साब जिते बाबा नानक ने आप मर्दाने दी प्यास बुझ जाई सी, ओज शेर तो गड़ी दी गड़ी परी प्यासियां दी लंग जाए, पुखेयां दी लंग जाए, मजलूमां दी लंग जाए, एक कि में हो सकदा सी। ते फैसला होया के गड़ी नू रुकिया जाएगा। उना ले पाणी दा कोई परबंद नई सी, उना ले रोटी दा कोई इंतजाम नई सी, गड़ी ने पंजा साब नई सी रुकना। पर पंजा साहिब दे लोकां दा ए फैसला अटाल सी के गड़ी नू जरूर रोक लेना है। ते शेर वासियां ने स्टेशन उत्ते रोटीयां खीरां दे, पूड़ेां दे, दालां दे, टेर ला देते, पर गड़ी ता हनेरी दी तरा आवेगी, ते तुफान दी तरा निकल जावेगी, उसनू किवे रुक्या जावे, ते मेरी माँ दी सहेली ने सानू दसेया, उस था पटड़ी उत्ते पहले ओ लेटे, मेरे बच्चिय पिता, फिर उना दे नाल, उना दे होर साथी लेट गए, उना तो बाद असी पत्नियां लेटियां, फिर साधे बच्चे, ते फिर गड़ी आई दूरों चीखती होई, चिचलांदी होई, सीटियां मार दी होई, अजे दूर इसी के मठी पैगई, पर रेल सी, खलोंदियां खलोंदियां खलोंदी, मैं वेख रही सी के पैए उना दी छाती होते चड़ गए, ते फिर उना दे नाल दे दी छाती होते, ते फिर मैं अक्खा मीट लियां, मैं अक्खा खोली यां ते मेरे सुरुत ते गटी खलोती सी, मेरे नाल तुड़क रही यां छाती यां शां तुकडे तुकडे हो गईयां। मैं अपने अक्खी बलगु दी वगी हुई नदीनू वेख्या। वगदी वगदी किन्नी ही दूर एक पक्के बने नाले देपुल तक चली गई सी। ते मैं हक्का बक्का हैरान सां। मैं थो एक बोलना बोल्ले आ गया। सारा दिन मैं पाणी दा कुट ना पी सकया। शामी जदों असी वापस आ रहे सां। रस्ते विच मेरी माने मेरी छोटी पैन नू पंजा सहिब दी साखी सुनौनी शुरू कर दिती। किवें बाबा नानक मरदाने नाल एस पास से आये। किवें मरदाने नू प्यास लगी। किवें बाबे ने वली कंदारी कोल मरदाने नू पाणी लई पेजया। किवें वली कंदारी ने तिन वार मरदाने नू निराश वापस कार दिता। किवें बाब्य नानक ने मर्दाने नू पथर पुट्द लई कया, किवें हेठो पाणी दा चश्मा फुट पया, ते वली कंदारी देखुदा सारा यदा सारा पाणी हेठां खिचया हुएा आगया, फेर किवें गुससे विच वली कंदारी ने उत्तो पहाडी दा तुकडा किवे मर्दाना कबराया पर बाब्बे ने तानने रंकार कैके आपने हाथ नाल पहाडी दे टुकडे नू ठाल लेया पर पहाड नू किवे कोई रोक सकदा है मेरी छोटी पैन ने सुनदे सुनदे चाटमानू टोकिया क्यों नहीं कोई रोक सकदा मैं विच बोल पया हनेरी वांग उटदी होई ट्रेन नू जे रोकिया जा सकदा है ता पहाड दे टुकडे नू क्यों नहीं रोकिया जा सकदा ते फेर मेरी यां अक्खां विच्चों चम चम अथरू वगन लग पै करनी वाले ओना लोका लई जिनाने अपनी जान उते खेड के ना रुकन वाली ट्रेन नू रोक ले आसी ते अपने पुखे पाने देश वासियानू रोटी खवाई सी पाणी पहंचाया सी ज़ा करने ते खवाई सी पाणी जाए सी खवाई सी